तो बबलू भाई ये अपनी अभी दूसरी घोड़ी है ना?
हाँ प्रदीप भाई, ये अपनी दूसरी घोड़ी है।
तो बबलू भाई क्या है इसका नाम?
इसका नाम प्रदीप भाई निराली है।
निराली।
हाँ,
और निराली की उम्र क्या होगी?
निराली की उम्र करीबन प्रदीप भाई 8-1 साल के आसपास होगी।
8-1 साल के आसपास।
हाँ,
और बाप की बात करें तो?
बाप की बात करें तो प्रदीप भाई इसका बाप डायरेक्ट प्रभात है।
प्रभात।
हाँ
और माथे पे यानी कि पट्टा हल्का सा टूटा हुआ है ना?
हाँ प्रदीप भाई, माथे पे टूटा हुआ थोड़ा सा है ब्लेज।
तो बबलू भाई लोग आते तो डिमोटिवेट नहीं करते कि यार ये माथे पे पट्टा टूटा हुआ वाली घोड़ी ले ली, शुभ नहीं रहती है,
अभी देखो प्रदीप भाई, लोग <laughs> तो प्रदीप भाई हर चीज़ों में नाम रखते हैं।
बोलते क्या नहीं बोलते पहले तो? हाँ
तुम माथे पे पटा लाओगे तो भी उसमें कमी निकलेगी, माथे पे फूल लाओगे तो भी कमियां निकलेगी, और तिलक तोड़ होगा तो भी कमियां निकलेगी।
हाँ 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 हाँ।
तो सुनो सारी दुनिया की, करो अपने दिल की, जो अपने को सही लगे। पैसे अपने हैं,
हम्म
सब कुछ और शौक अपना है, तो फिर किसी का सुन के क्यों कुछ करे।
हम्म। तो बबलू भाई जैसे कि भवरियों के बारे में आपकी पर्सनल की क्या खुद की क्या राय है?
प्रदीप भाई, बहुरिया के बारे में मैं खुद तो कुछ नहीं मानता हूँ।
हम्म
जितनी बेकार बहुरी हो, बस घोड़ी खूबसूरत हो तो मैं लेने के लिए कभी भी तैयार रहता हूँ।
हम्म। अच्छा।
मैं बाल बहुरी कभी देखता हूँ नहीं, क्योंकि प्रदीप भाई बाल बहुरी के चक्कर में बहुत सारे जानवर अच्छे जगह पे जाने के लिए छूट जाते हैं।
हम्म। वैसे बाल भवरी देखना जानते हो बबलू भाई?
प्रदीप भाई अभी कुछ लोग आते हैं फार्म देखने के लिए, बड़े भले अपने पास कुछ सेल के लिए नहीं रहता है, मगर वो आके थोड़ा सा नैन दे के चले जाते हैं।
अच्छा।
बोलते हैं इसको यहाँ पे देवमन है या गले के नीचे कंठमन है, वापस बोलते ये तीन बहुरिया रहती है।
तो जितने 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 भी लोग आते हैं तो थोड़ी थोड़ी अपनी सलाह और दे के जाते हैं क्या?
हाँ, वो उनका काम है प्रदीप भाई, कुछ सलाह दे के जाते हैं, मगर सुनना है नहीं सुनना है, अपने को जो सही लगे वही अपने को करना है लास्ट में।
हाँ हाँ। तो बबलू भाई जैसे कि आपका जो ये फार्म है, जब पहले अपन ने वीडियो शूट करा था तो ये पूरी मेरे को लगता है पूरा मैदान था, अभी ये कैसे मकानों के बीच में कैसे आ गया फार्म?
हाँ प्रदीप भाई, ये अपना पूरा लैंड अपना ही खुद का ही था।
हाँ हाँ।
अपन ने इसके अंदर प्लॉट काटे थे, कॉलोनियाँ काटी थी।
ओके।
तो अभी बीच में लॉकडाउन था, कोरोना की वजह से कुछ लोग गांव चले गए थे, कुछ लोगों को काम धंधा नहीं था, तो उन लोगों ने तब डेवलपमेंट नहीं की।
हम्म।
तो अभी जैसे लॉकडाउन हमारे महाराष्ट्र का खुल गया, तभी से लोगों ने घर बांधने के लिए काम चालू कर दिए।
अच्छा। हाँ हाँ। पर मेरे को लगता है कि बहुत कम टाइम में बहुत ज़्यादा मकान बन गए यानी कि।
तो भी प्रदीप भाई वो उस कहने से बहुत मकान बनते, मगर ये लॉकडाउन की वजह से इतने ही मकान दिख रहे हैं आपको सामने, नहीं तो अभी तक ये सारे मकान बन के ख़त्म हो चुका होता।
अच्छा, बना पूरा बना हुआ दिखता।
हाँ, सब भरा हुआ दिखता आपको।
तो बबलू भाई जैसे कि मारवाड़ी घोड़ा, आप क्या समझते हो मारवाड़ी घोड़े में, और आगे आपकी क्या प्लानिंग है?
हाँ प्रदीप भाई, मारवाड़ी घोड़ा मेरे हिसाब से तो सभी घोड़ों में खूबसूरती में एक नंबर है, क्योंकि मारवाड़ी घोड़ों में जो ब्यूटी है वो ना अरबियन घोड़े में, ना थोरों में है, ना कोई घोड़े में, क्योंकि इनकी नेक, इनके कान और इनकी होशियारी और मालिक के प्रति जितना लगाव मारवाड़ी घोड़ों में है उतना मुझे नहीं पता कि कोई और घोड़ों में भी होगा।
हाँ हाँ। हम्म हम्म। हाँ हाँ। हम्म।
तो इसीलिए मारवाड़ी घोड़े आज पूरे बोलते ना देश में एक नंबर पे चल रहे हैं।
तो बबलू भाई आगे क्या प्लानिंग है मारवाड़ी घोड़ों को लेके? यानी कि देखो शौक एक शौक की जगह पे है ना, शौक आप 1 साल कर सकते हो, 2 साल कर सकते हो, 3 साल कर सकते हो, पर शौक ज़्यादा लंबा करो, क्योंकि मेरे को पता है अभी तक आपने खाली एक घोड़ा ही सेल किया, उसके अलावा कोई सेल परचेज वाला अपना कोई काम नहीं है।
सही सही है
तो आगे क्या प्लानिंग है आपकी?
प्रदीप भाई, मैंने एक घोड़ा मेरा बड़ा वाला दे दिया जो विश्वनाथ था। अब एक मेरे पास छोटा घोड़ा है जो काफ़ी लोग बोलते हैं खूबसूरत है, मैं भी मानता हूँ खूबसूरत है, अति सुंदर बोल के। तो प्रदीप भाई, उस घोड़े को उस टाइम पे कुछ अच्छी घोड़ियाँ नहीं मिली अति सुंदर को,
विश्वनाथ को, अति सुंदर को।
तो उसकी कम रिजल्ट मार्केट में आए। तो प्रदीप भाई, मेरी इच्छा है कि उस घोड़े के सबसे ज़्यादा बच्चे अपने महाराष्ट्र में अपने खुद के फार्म पे आए।
बबलू भाई विश्वनाथ घोड़ा हाइट में 67 के करीब था ना?
हाँ प्रदीप भाई, घोड़ा तो 67 था, मगर हम 66 प्लस ही बताते थे।
हाँ चलो 66 इंच था। तो आजकल तो मार्केट में हाइट वाली घोड़ों की डिमांड है, तो आपने वो आपका पहला घोड़ा था, तो आखिर क्यों बेच दिया, यानी कि क्या कारण रहा बेचने के पीछे?
सही है प्रदीप भाई, बेचने का कारण यूँ रहा कि विश्वनाथ घोड़ा बहुत खूबसूरत और बहुत अच्छा, बहुत अच्छी ब्लड लाइन का था और बहुत सारी हाइट और उसकी लेंथ, पंचकल्याण था, खूबसूरत था।
हम्म हम्म
मगर हमारे महाराष्ट्र में क्या है प्रदीप भाई, बहुत सारी घोड़ियाँ कम है ब्रीडिंग के लिए, तो इतनी घोड़ियाँ मिलती नहीं है घोड़ों को, और इतना अच्छा घोड़ा बस कुछ गिने चुने घोड़ियों पर खुले, उसका फ्यूचर ख़राब हो जाएगा।
हम्म हम्म।
तो वो सोचा, फिर बाद में उतने में सनी भाई का फ़ोन आया, तो सनी भाई बोले घोड़ा मुझे चाहिए, क्योंकि आज सनी भाई हॉर्स वर्ल्ड का जाना माना नाम है। आज एक छोटा बच्चे को भी पूछेंगे दिलबाग कहाँ है तो कोई भी बोल देगा सनी भाई के पास है रनिया में। तो उन्होंने फ़ोन किया कि विश्वनाथ मुझे चाहिए, तो मैं सोचा कि बहुत अच्छे घर में जा रहा है, तो प्रदीप भाई हमने सनी भाई को घोड़ा दे दिया। आज उस घोड़ियों से करीबन 50-60 घोड़ियाँ क्रॉसिंग हो गई प्रदीप भाई, उतने तो हमारे यहाँ साल में भी नहीं होती।
तो घोड़ा देने के बाद में बबलू भाई खुश हो?
हाँ प्रदीप भाई, घोड़ा देने के बाद दिल से खुश है, क्योंकि घोड़ा ऐसे जगह पे गया है, ऐसे घर में गया है कि हिंदुस्तान में कोई आदमी उनके ऊपर उंगली नहीं उठा सकता कि यह घोड़ा सुखी ना हो या घोड़े में कुछ कमियां निकले।
तो इसीलिए प्रदीप भाई दिल से हम बहुत खुश है कि घोड़ा बहुत अच्छे जगह पे गया है और मुझसे भी ज़्यादा केयर सन्नी भाई करते, क्योंकि सन्नी भाई के पास घोड़ा पहुंचा नहीं था तो सन्नी भाई ने उस घोड़े के लिए इतना सारा सामान लेके रखा था कि आज तक मैंने भी उतना सामान उस घोड़े को नहीं खिलाया होगा कोई चीज़ों में।
बबलू भाई अब बात आती है महाराष्ट्र की, है ना। जब आपके पास में घोड़ा था तब मेरे को लगता है कि महाराष्ट्र के लोगों ने उसकी कदर नहीं समझी, पर जाने के बाद में क्या हुआ उसके बारे में भी जरा बताओ।
प्रदीप भाई देखो, हम हैं महाराष्ट्र से, हम महाराष्ट्र के बारे में कोई गलत बातें बोलना नहीं चाहते, मगर एक बात ये भी खुल के मैं कहना चाहता हूँ कि प्रदीप भाई महाराष्ट्र में घोड़ों वाले के साथ में एकजुटता नहीं है, क्योंकि हर घोड़े वाला खुद को बहुत बड़ा, बहुत अमीर और बहुत भारी समझता है।
हम्म हम्म। वो महाराष्ट्र में क्या, मेरे को लगता है पूरे हिंदुस्तान में ही समझते लोग।
तो हिंदुस्तान की बात नहीं करेंगे प्रदीप भाई। देखो मैं पंजाब भी गया था, पंजाब में भी एकजुटता है, राजस्थान में भी एकजुटता है, गुजरात में भी है, मगर हमारे यहाँ महाराष्ट्र में इस चीज़ की बहुत बड़ी कमी है।
हम्म। कैसे लगता है आपको एकजुटता नहीं है?
क्या है ना प्रदीप भाई, हमारे लोग हमारे घोड़ों को प्रमोट नहीं करते, हमारे लोग बाहर जाने में ज़्यादा भलाई समझते हैं।
क्यों?
उनको लगता है कि बाहर जाके घोड़ी कवर करके आएंगे तो उसका बच्चा हम बहुत महंगे दामों में बेचेंगे।
अच्छा हम्म
प्रदीप भाई हमारे यहाँ भी बहुत अच्छे अच्छे घोड़े हैं, जो तुमको भी अच्छे से पता है कि बहुत सारे स्टेलियन हमारे पास भी खड़े हैं।
हम्म। क्यों नहीं है यार? महाराष्ट्र के बहुत लोग पंजाब के, मेरे को लगता है कि मान के चलो 50% घोड़े तो महाराष्ट्र में आते ही होंगे जो सेल होते हैं।
हाँ आती ही।
तो ऐसे अपन कह ही नहीं सकते कि महाराष्ट्र में अच्छे घोड़े नहीं है।
प्रदीप भाई महाराष्ट्र में भी इतने अच्छे स्टेलियन खड़े हैं जो आज तक लोगों के सामने भी बहुत कम आए।
महाराष्ट्र में मेरे को
उन घोड़ों को अगर कोई बाहर का आदमी आके देख लेंगे तो वो घोड़ा, वो गुजरात से भी घोड़ी यहाँ कवरिंग को आ सकती है।
हम्म।
मगर वो बोलते ना, घर में ही एकजुटता नहीं रहेगी तो बाहर वाले का क्या फ़ायदा उसमें। तो उसी तरह की कंडीशन हमारे महाराष्ट्र में चालू है। बस मुंह पे मीठी बात करो, पीछे से बोलो यार वो क्या घोड़ा है क्या, वो क्या है। ये गंदी आदत हमारे महाराष्ट्र के लोगों को है। ये मैं छाती ठोक के बोलता हूँ प्रदीप भाई, आपका वीडियो
क्या वैसे बोलते हैं ये चीज कि यार वो।
हाँ ये बोलते हैं, मैंने सुना है, कई लोगों की रिकॉर्डिंग भी मैंने सुनी है, कई लोगों ने कॉन्फ्रेंस में मेरे सामने भी लिया है, वो भी बातें मैंने सुनी है।
हाँ हाँ
प्रदीप भाई तुम्हारा वीडियो देख के मेरे को लगता है कि महाराष्ट्र के कई लोग नाराज़ भी होंगे, मगर मैं उनको इतना ही कहना चाहता हूँ, देखो कोई महाराष्ट्र का नया बंदा, समझो मैं हूँ या और कोई नए बंदे आएंगे, वो कोई नई चीज़ अच्छी चीज़ लाएंगे तो तुम उस चीज़ को प्रमोट करो, ना कि वो नया है इसीलिए उसको दबाने की कोशिश करो।
हाँ।
इससे महाराष्ट्र का नाम बढ़ेगा। तुम खुद होके घर के लोगों को दबाओगे तो इससे घोड़े प्रमोट नहीं होगे तो महाराष्ट्र में लोगों को पता नहीं चलेगा कि महाराष्ट्र में घोड़े हैं।
और कुछ फार्म वालों में तो क्या पैसे की बहुत ज्यादा गर्मी रहती है ना।
हाँ प्रदीप भाई देखो, कुछ लोगों को लगता है कि मेरे पास इतनी धन दौलत है कि मैं सबसे बड़ा हूँ। मैं प्रदीप भाई तुम्हारे पास धन दौलत देख के कोई घोड़े वाला तुम्हारे पास आता नहीं है।
हम्म।
पहली बात तो तुम्हारे पास आदमी इसीलिए आता है कि तुम्हारे पास घोड़ा है।
तो उस घोड़े की कदर करना सीखो और घोड़े के साथ में जो इंसान आएगा उनकी भी कदर करना सीखो। और मैं चाहता हूँ कि प्रदीप भाई महाराष्ट्र में जब तक एक ही नहीं होगी, सारे लोग एक साथ नहीं खड़े रहेंगे, तब तक तुम महाराष्ट्र में 5 करोड़ का भी स्टेलियन लाएगे, 10 करोड़ का भी स्टेलियन लाओगे ना, तो भी ये चलने वाला है नहीं।
हम्म। तो बबलू भाई, जैसे आपने बोला महाराष्ट्र के लोगों में एकता नहीं है, तो क्या महाराष्ट्र के लोग आपसे नाराज नहीं हुए कि हमारे राज्य के बारे में गलत बोल रहा है बंदा?
देखो प्रदीप भाई, मैं किसी का नाम नहीं ले रहा हूँ, मैं महाराष्ट्र के लोगों को गलत भी नहीं बोल रहा हूँ।
हम्म।
तो महाराष्ट्र के लोगों में एक ही कमी है, जो कम आदमियों में, सभी में नहीं है, 100% में से 10% लोग ऐसे, 50% से भी लोग बेटर बहुत है।
यानी कि 50% आदमी बहुत अच्छे हैं। हाँ हाँ।
जो नामचीन लोग है वो तो किसी के बीच में कभी पड़ते नहीं। जो जिसके पास है ना 1-2 घोड़ियाँ है, 2-3 घोड़ियाँ हो, और वही लोग ज़्यादा फड़फड़ाते।
हम्म।
तो कहने का यही मेरा मतलब है कि भाई देख, 2 घोड़ियाँ संभालना और 15-20 घोड़ियाँ संभालना बहुत फ़र्क होता है।
हाँ हाँ।
जब तू 15-20 घोड़ियाँ पालेगा तब तेरे को खुद ही तेरी अकड़ पता चलेगी कि 15-20 घोड़ियाँ संभालने के लिए कितनी मेहनत लगती है और 2 घोड़ियाँ मेहनत संभालने के लिए कितनी लगती है। तो तेरे 2 घोड़ियों के लिए तू 200 घोड़ियों को बदनाम मत कर, मेरा कहना यही है प्रदीप भाई आपके चैनल से।
बबलू भाई, जब आपके पास में भी जैसे बहुत सारे लोग आते हैं, यानी कि बोले कि ग्राहक वगैरह घोड़ा घोड़ी देखने के लिए, तो जब लोग दूसरों के पास में जाते हैं तो वो तो डायलॉग डिलीवरी दे के और यानी कि बहुत तंत्र विद्या करके आदमी को सेट कर लेते हैं। तो क्या जब आपके फार्म पे आते तो आपको भी लगता है कि यार मैं भी इसको सेट करूं या फिर कुछ ऐसा करूं, यानी कि ऐसा आपको भी लगता है क्या?
अभी क्या है प्रदीप भाई, देखो नया बंदा हो या पुराना बंदा हो, आदमी को चीज़ देखने के बाद पता चलता ही है कि बाबा ये घोड़ी की क्या कीमत की होगी।
हम्म हम्म
और आपके चैनल पे इतने नए बंदे जुड़े हैं कि उन्होंने भी आपकी वीडियो इतने सारी देखी है कि वो मुझे नहीं लगता कि इतने इजीली किसी के बहकावे में आएंगे या कोई भी 2 लाख की घोड़ी 20 लाख में लेंगे।
हम्म
तो प्रदीप भाई ये नहीं, मैं मेरी तारीफ नहीं करता हूँ खुद की, अभी मेरे पास तो सेल पे कुछ है ही नहीं, मैं खुद ही कुछ चीज़ें परचेज कर रहा हूँ मेरे घोड़े के लिए।
हम्म हम्म
आज मेरे पास 10-12 घोड़ियाँ प्रदीप भाई अभी खड़ी है।
हम्म।
तो एक नया प्लॉट भी हमने परचेज़ किया क्योंकि यहाँ पे हमको जगह कम पड़ रही है।
अभी ये मकान वकान बनने लग गए पहले,
हाँ, ये मकान बिकान बन रहे तो हमने सोचा कि ये प्लॉट सेल कर दे और एक नया प्रॉपर्टी हमने घोड़ों के लिए खास कर देखी है।
तो वहाँ नया फार्म बनाने का है?
तो हाँ प्रदीप भाई, वहाँ नया फार्म बनाएंगे एक सिस्टमेटिक, जहाँ बड़ा सा पेड़क हो, 30-40 कमरे बनाएंगे घोड़ों के लिए। अभी 10-15 घोड़े तो हमारे पास रिसेंटली।
तो क्या घोड़ा घोड़ी और खरीदने का प्लान बना रहे हो क्या?
प्रदीप भाई प्लान तो है ही, क्योंकि देखो घोड़े का शौक तो बढ़ता ही जाता है, इंसान का कम तो होगा नहीं। और मुझे करनी है प्रदीप भाई ब्रीडिंग।
तो नहीं लगता 30-40 घोड़िया घोड़े बहुत हो ज़्यादा हो गए?
प्रदीप भाई क्या है ना, क्योंकि अति सुंदर आप तो जानती ही हो, Atisunder की बहुत जगह पे घूमा, ये बहुत सारे लोगों के दिल में भी है और वो सच बात भी है।
हम्म
तो उसको जैसी घोड़ियाँ चाहिए थी ना प्रदीप भाई, वैसी घोड़ियाँ उसको मिली नहीं।
हम्म
तो मैं चाहता हूँ ना, पहली बात तो प्रदीप भाई मैं किसको सजेस्ट भी देता नहीं कि मेरे पास घोड़ियाँ लिया और मेरे घोड़े से कवर कर, तो मेरे को वो चीज़ पसंद भी नहीं है प्रदीप भाई।
हम्म हम्म।
जिसको लगेगा कि इस घोड़े में दम है या इस चीज़ में कुछ खासियत है, तो वो खुद होके ही आएगा। तो मैं चाहता हूँ ना प्रदीप भाई, मेरा घोड़ा मैं खुद उसके बच्चे मेरे घर पे लूँ और लोगों को दिखाऊँ कि ये Atisunder है 61 का, मगर इसके बच्चे देखो ये 64 के खड़े हैं तुम्हारे सामने।
तो बबलू भाई अब आप बताएं, एक काम जरूर कर लेना, आप ना फ़ोन पूरा चार्ज करके रखना, पता है काय को? पूछो काय को, क्योंकि मेरे को लगता है कि अब आपने बोल दी 30-40 घोड़ियाँ लेनी है, अब हिंदुस्तान का सारा दलाल आपसे इतनी मीठी बात करेगा जैसे मधुमक्खी शहद पे नहीं चिपकती, अब ऐसे ऐसे आने वाला है नंबर।
नहीं प्रदीप भाई देखो,
क्यों भाई, सही कह रहा हूँ क्या?
वो तो प्रदीप भाई उनका काम है, उनको अपन दोष नहीं दे सकते, मगर चलो अपने काम की चीज़ अगर किसी के पास आई और जब अपने को लगी कि अपने घोड़े के लिए सेट है, ये अपने मतलब अच्छी मेर है, अपन लेनी चाहिए, तो अपन उससे ज़रूर लेंगे प्रदीप भाई, वैसा कुछ नहीं।
<laughs> हाँ। नहीं, दलाल तो भाई साहब सेट नहीं हो तो भी सेट कर देते हैं। वो तो बोलते हैं कि ये घोड़ी जो प्रोड्यूस करेगी ना, शायद ही हिंदुस्तान में कोई घोड़ी दे।
नहीं प्रदीप भाई,
ये डायलॉग भी एक आजकल क्या ही ट्रेंडिंग में चल रहा है घोड़ा मार्केट में। पहले तो ये चलता था कि भाई रिंग एनिमल पैदा करेगी जो भी करेगी।
ये डायलॉग प्रदीप भाई नए बंदे के लिए सूट होता है। अभी अपन थोड़े से पुराने हो चुके हैं, क्योंकि आपने को बहुत सारा नॉलेज आ चुका है कि क्या चीज़ लेनी चाहिए, क्या चीज़ नहीं लेनी चाहिए। तो चलो वो उनका काम है, वो दिखाएंगे, बेचेंगे, तभी उनका घरदार चलेगा। तो उनने उनका काम करते रहे, अपने को उनके पास में भी कोई चीज़ मिले।
पर ये कि जब भी मैं आपको एक ही चीज़ कहना चाहूँगा, सावधानी बरतना, क्योंकि ये घोड़ा मार्केट ऐसा है ना, अच्छे अच्छे बिजनेसमैन और अच्छे अच्छे षड्यंत्र वाले लोग इस घोड़ा मार्केट में आके फैल हो जाते हैं।
हाँ प्रदीप भाई, वो तो मैंने भी सुना है और काफ़ी लोगों ने मुझे बताया भी है।
क्योंकि मैंने जब घोड़ा मार्केट में आया था ना, तो मैं सोचता था बहुत अच्छे आदमी, मैं भी ऐसी भरोसा कर लेता था यार ये इसके बराबर साला नॉलेज किसी को नहीं है।
सही है,
फिर बाद में मेरे को धीरे धीरे पता लगा ये घोड़ा मार्केट ऐसा है कि बिना जहर के आदमी को ख़त्म कर दे।
बराबर। तो मैं वही कहना चाहता हूँ ना प्रदीप भाई, जिसके पास दो घोड़ियाँ है वो इतना ज्ञान पेलता है जैसे कि उसने आज तक हिंदुस्तान के सबसे मशहूर घोड़े पैदा किए और बड़े ऊंचे दाम पे बेचे। ये ऐसे दो घोड़ियाँ रखने वाले ज्ञान पेलते प्रदीप भाई, इससे
तो 2-3 घोड़ियाँ रखने वाले और जिनके घर पे बच्चा पैदा नहीं हुआ है, वही आज के ज़माने में सबसे ज़्यादा ज्ञान वही दे रहे हैं।
हाँ वही सबसे ज़्यादा ज्ञान पेलते हैं। और जो जिसने कुछ पैदा करके दुनिया में दिखाया ना, वो कभी ज़्यादा बड़ी बातें नहीं करता, वो उतना ही बोलता है जितना वो सच है। और जिसके पास कुछ नहीं ना प्रदीप भाई, वो इतने बड़े बड़े तीर मारते हैं, ऐसा लगता है कि इसके जैसा नॉलेज किसी के पास ना हो हिंदुस्तान में। तो मेरा कहना यही है, आप दो नॉलेज, मगर कोई नए बंदे को इतना भी नॉलेज मत दो कि उसको लगे कि आपकी इतना होशियार कोई हिंदुस्तान में खड़ा नहीं है।
शुरू शुरू में होता होगा ना वैसे।
हाँ शुरू शुरू में तो प्रदीप भाई मेरे साथ में भी बहुत हुआ।
किसी को मैं कुछ फ़ोटो भेजता, किसी को मैं कुछ फ़ोटो भेजता तो वो बोलता कि ये सही नहीं है घोड़ी, इसके कान सही नहीं है, इसका नेक सही नहीं है। तो ये प्रदीप भाई चलते ही रहता था। मगर जैसे जैसे हम इस लाइन में घूमते रहे, देखते रहे, कम से कम हमने हज़ारों घोड़े आंखों के नीचे से जाते हुए देखे, तब हमको पता चला कि ये सब कुछ गलत है। चीज़ें बहुत सारी है अवेलेबल, बस आपने देखने की नज़र चाहिए और परखने की अकल चाहिए बस।
चलो बबलू भाई thank you, आपने बहुत सारी बातें सच्ची बताई जो लोगों के आने वाले टाइम में काम आएगी, और बहुत सारी बातें ऐसे भी बताई जो लोगों के चुभेगी, जो और बहुत सारी बातें ऐसी भी जो लोग अपने ऊपर ही ले लेंगे डायरेक्ट।
देखो प्रदीप भाई, हमारे साथ में जो हुआ, हमने जितना घूमा, हमको जो एक्सपीरियंस आया वो आपके चैनल के सामने हम बयान कर रहे हैं।
हम्म हम्म
हमको ये नहीं कि हमको घोड़ों का व्यापार करना है या घोड़ों में से पैसे कमा के बंगले बांधने हैं, मगर हम यही चाहते हैं कि नए बंदे आएंगे तो Marwadi Horse वर्ल्ड बहुत बड़ा हो जाएगा।
हम्म हाँ
कल बाहर की कंट्री वाले भी बोलेंगे हमको भी मारवाड़ी घोड़े चाहिए। तो हम मेरा कहना यही कि और 10 लोग जोड़ो, ना कि 10 लोग घटाओ। तो इसीलिए आपके सामने हम खुल के बोल रहे हैं प्रदीप भाई।
बिल्कुल।
अगर हमको हमारा माल बेचना होता हम यही बोलते प्रदीप भाई इतनी बड़ी घोड़ी है, ऐसे घोड़ी पूरे हिंदुस्तान में किसी के पास नहीं है और इसका बच्चा इतने लाखों में जाता है, उतने लाखों में जाता है, ये मेरा कॉन्टेक्ट नंबर है, बस यही बोलता मैं आपको।
और रिंग में डायरेक्ट विनर बनेगा,
मगर हमको वो करना ही नहीं प्रदीप भाई, हमको और 10 लोग नए आएंगे फील्ड में तो कुछ यंगस्टर आएंगे तो कुछ नया हो जाएगा, यही हमारा कहना है, आगे बढ़ेगा और कुछ नहीं।
यानी घोड़ा मार्केट आगे बढ़ेगा, है ना। बाकी बबलू भाई क्या नाम बताया था घोड़ी का?
इस घोड़े का नाम प्रदीप भाई निराली है।
निराली है। ओके thank you Bablu भाई।
ओके।